How Streaming Works Streaming कैसे काम करती है कि एक वीडियो है InPortCB Service के पास Hotstar के पास Netflix के पास उनके पास वीडियो है उस वीडियो को पहले इंकोड करा जाता है in different format उसके बाद उसको एक वीडियो सर्वर पे भेज जाता है जो की store करता है उस वीडियो को different data storage में generally object stores use कि जाते हैं वीडियो इंकोडिंग क्या करता है कि इस वीडियो को chunks में divide कर देता है कि छोटे-छोटे parts में divide कर देता है अब यह जो chunks है यह finally जाते हैं network पर यह network का क्या मतलब है network is content delivery network content delivery network हमको क्यों चाहिए अब suppose करो कि एक इंसान कोई इंडिया में बेटा है को यूएस में बेटा है पर जो data यह जो तुमारा stored video है यह तुमारी इंडिया location पर कहीं stored है तो जो बंद यूएस में बेटा है उसको यह data जो जब वो stream कर रहा है तो इंडिया से वहां तक लेगी जाना पड़ेगा तो basically over the network जो time लेगा to travel data from India to US तो काफी जाद होगा तो उसके लिए content delivery network काम बाता है कि जो भी data serve हो रहा है वो लोगों की location के हिसाब से जो closest content delivery network का node है तो यह जो तुमारी वीडियो के chunks हैं यह content delivery network पर जितने भी nodes हैं सब पर चले जाते हैं उसके बाद finally end user को जब जब मांगता है तो यह content delivery network से data serve हो जाता है पर अब इसके अंदर problem क्या है इसके अंदर problem यह है कि suppose कि एक feed आ रही है तुमारे पास complete video different chunks में तूट के आ रही है अब यह CDN के different devices है और तुम सपोज यह हो तुम connected to a CDN devices से जिससे तुमारे को data मिल रहा है पर अब issue कि यह जो chunks है suppose यह order में नहीं आ रहे है जो third chunk है वो पहले आ फिर first chunk आया तो यह different orders में आ रहे है तो अब जो तुम्हारा media player है जहां पर तुम देख रहे हो अपना इस coffee with करन वहां पर कैसे तुम्हें order में दिखता है तो वहां पर assemble किये जाते है different chunks into a order अब यह assemble कैसे करेंगे कि यह तुमारा media player जो client है जिस पर तुम देख रहे हो उसको कैसे बता कि क्या order सही है तो basically उसके लिए हम उसको जो भी तुम show देख रहे हो पहले ही एक sequence file भेज आती है उसको manifest file भी बोलते है जिससे क्या होता है कि उस manifest file में chunks के IDs और उनका sequence लिखा होता है तो जैसे यह chunks आते हैं यह जो तुमारा client है यह sequence file को read करता है chunks देखता है कि कौन से order में लगाना है उनको order में लग झाल प्यजड़ करता है यह जो झाल दो झाल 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 झाल